हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। आज हम लोग प्रकाश के इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं प्रकाश के कुछ महत्वपूर्ण पदों के बारे में या फिर प्रकाश से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जो चीज़ें आती है उसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। आप लोगों से एक निवेदन है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और वीडियो को जितना हो सके आप लोग शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के ग्रोथ में अपनी भागीदारी निभाएं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज हम लोग बात करने वाले हैं जो प्रकाश है, प्रकाश के जो सम, प्रकाश से संबंधित जो है कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो होती है उसके बारे में हमें बात करनी है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रदीप्त वस्तुओं के बारे में। प्रदीप्त वस्तुएं, वस्तुएं सब में वस्तुएं लगा दीजिएगा। तो प्रदीप्त वस्तुएं या Luminous ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं? तो याद रखिएगा, वैसी वस्तुएं जिसका स्वयं का प्रकाश होता है, वैसी वस्तुओं को क्या कहा जाता है? प्रदीप्त वस्तुएं। प्रदीप्त वस्तुएं जैसे सूर्य, सूर्य का अपना स्वयं का प्रकाश होता है इसलिए प्रदीप्त कहलाता है। जैसे बल्ब मानव निर्मित एक प्रदीप्त वस्तु है और प्राकृतिक प्रदीप्त वस्तु आप देखते हैं, सूर्य को देखते हैं या किसी तारे को देखते हैं तो वह प्राकृतिक प्रदीप्त वस्तु है। और जब आप बल्ब को देखते हैं या लालटेन को देखते हैं या किसी अन्य मानव निर्मित वस्तुओं को देखते हैं जो प्रकाश उत्पन्न करता है, उसको हम लोग कृत्रिम प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं या फिर आर्टिफिशियल Luminous ऑब्जेक्ट कहते हैं। इसके बाद दूसरा टर्म आता है अप्रदीप्त वस्तुएं या Non luminous object. और प्रदीप्त वस्तुएं क्या कहती है कि वैसी वस्तुएं जिसका स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, मतलब वह दूसरों के प्रकाश से प्रकाशमान होते हैं या फिर वह दूसरों के प्रकाश के थ्रू चमकते हैं या दिखते हैं, उन वस्तुओं को हम लोग अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे कि हमारा चंद्रमा क्या है, अप्रदीप्त प्राकृतिक वस्तु है। जैसे कि हम कह सकते हैं चंद्रमा हमें इसलिए दिखाई पड़ता है क्योंकि सूर्य से आने वाला प्रकाश किरण चंद्रमा पर पड़ता है और वह परावर्तित होकर हमें हमारी रेटिना पर पड़ता है, तो हम चंद्रमा को देख पाते हैं, इसलिए चंद्रमा जो है वह एक अप्रदीप्त प्राकृतिक वस्तु है। जैसे कि हमारा बेड, हमारा पेन, हमारा मार्कर, हम खुद क्या है, एक Non luminous object है, मतलब हमारा कोई प्रकाश नहीं है। बल्ब जला तो हम दिख रहे हैं, बल्ब ऑफ हो जाएगा तो हम नहीं दिखेंगे। तो ऐसी वस्तुएं क्या कहलाएंगी, अप्रदीप्त वस्तुएं, जिनको कि Non luminous object कहते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें पारदर्शी वस्तुएं की, तो पारदर्शी क्या होता है, तो वैसी वस्तुएं, वैसा माध्यम जिससे कि प्रकाश किरणें आर पार बिना अवरोध के गुजर जाए। क्या कहा हमने, वैसी वस्तुएं जिससे प्रकाश किरण जो है बिना किसी अवरोध के आर पार गुजर जाए, वैसी वस्तुओं को हम लोग पारदर्शी कहते हैं या पारदर्शी वस्तुएं या फिर Transparent कहते हैं। जैसे कि कांच, कांच से प्रकाश जो है आर पार गुजर जाता है। और अगर हम बात करें तो अगर हमारे पास जल है तो जल भी क्या है, पारदर्शी है। तो पारदर्शी क्या होता है, तो जैसे प्रकाश किरणें पूर्ण रूप से क्या हो, क्रॉस कर जाए, टप जाए, उसको क्या कहेंगे, पारदर्शी कहेंगे। उसके बाद आता है अपारदर्शी, जिसको Opaque ऑब्जेक्ट कहते हैं। वैसी वस्तुएं जिससे प्रकाश किरण जो है वह पूरी तरह से आर पार ना जा सके, वैसी वस्तुओं को अपारदर्शी वस्तु कहते हैं। जैसे कि कोई लकड़ी, कोई कांच, कोई पुस्तक, ये मार्कर, ये सारी की सारी वस्तुएं क्या है, अपारदर्शी है, क्योंकि इससे प्रकाश बीम जो है आर पार नहीं गुजर सकता है। वैसी वस्तुओं को अपारदर्शी वस्तु कहते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें पारभासी की, जिसको कि ट्रांसल्यूसेंट कहते हैं। ट्रांसल्यूसेंट क्या होता है, जिसको पारभासी कहते हैं, तो इसको देखिएगा तो वैसी ऑब्जेक्ट जिससे कि प्रकाश किरणें आंशिक रूप से जाए और आंशिक रूप से वापस लौट जाए, आंशिक रूप से उससे आर पर चला जाए और आंशिक रूप से उससे लौट जाए, तो वैसे वस्तुओं को क्या कहेंगे, पारभासी कहेंगे। जैसे कि घिसा हुआ कांच, अगर कांच कांच को हम घिस देंगे तो उससे आर पार तो हम हल्का फल्का देख सकते हैं, लेकिन पूरा आर पार नहीं दिख सकता, या फिर प्रकाश किरणें पूरा आर पार उससे गुजर नहीं सकती है। ऐसी वस्तुओं को हम लोग पारभासी कहते हैं। मेरे ख्याल से प्रदीप्त, अप्रदीप्त, पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी टर्म आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें बात करनी है प्रकाश की चाल। तो याद रखिएगा जो प्रकाश है, प्रकाश की एक नियत चाल होती है, कांस्टेंट स्पीड होती है। प्रकाश जो है एक सीधी रेखा में गमन करने करती है और प्रकाश की जो गति होती है रेखीय गति होती है। प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है। और यह भी याद रखना है, प्रकाश की चाल पदार्थ के घनत्व पर निर्भर करती है। पदार्थ जितना ज्यादा डेंस होगा प्रकाश की चाल उतनी ही कम होती जाएगी। अब यहां पर हम देखते हैं कि कहता है प्रकाश की चाल, तो प्रकाश की चाल क्या हुआ कि प्रकाश की गति को, प्रकाश जो एक सरल रेखा में गति करती है इसी को प्रकाश की चाल कहा जाता है। और प्रकाश की चाल की अगर हम बात करें, जो निर्वात होता है जहां पर वैक्यूम, वैक्यूम की स्थिति होती है, वहां पर प्रकाश की चाल 2.99 point nine nine into ten to power eight metre per second या इसी को अप्रॉक्स में 3 into ten to power eight metre per second लिखा जाता है। अगर हम बात करें एक्चुअल फिगर की, तो प्रकाश की चाल जो निर्वात में होती है वह उनतीस करोड़ संतानवे लाख बानवे हजार चार सौ अंठावन मीटर पर सेकेंड के आसपास होता है। हम कह सकते हैं इसकी जो गति है उनतीस करोड़ संतानवे लाख बिरानवे हजार चार सौ अंठावन मीटर पर सेकेंड के आसपास होती है। अगर हम बात करें कि पानी में इसकी चाल क्या होती है, तो पानी में इसकी चाल जो जल है उसकी चाल क्या होगी, तो 2.25 point two five into ten to power eight metre per second होती है। अगर हम बात करें कांच की, अगर कोई कांच है हमारे पास, कांच में प्रकाश की चाल जैसे जैसे आप देख रहे होंगे, जैसे जैसे घनत्व बढ़ता जा रहा है प्रकाश की चाल क्या हो रही है, कम हो रही है। तो उसी तरह से कांच में प्रकाश की चाल 2.0 point zero into ten power eight metre per second के आसपास होता है। अगर हम बात करें तारपीन तेल, तारपीन तेल क्या होता है, जो पाइन ट्री और चीड़ का पेड़, पाइन का पौधा होता है और चीर का जो पौधा होता है उससे निकला तेल को तारपीन का तेल कहते हैं और उसका उसमें जो प्रकाश की चाल होती है 2.04 point zero four into ten power eight metre per second. याद रखिएगा, इस तारपीन तेल को आयुर्वेदिक दवाई औषधि है, औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और तारपीन के तेल में प्रकाश की चाल 2.04 point zero four into ten power eight metre per second के पास होता है। अगर हम बात करें यहां पर कि निर्वात में प्रकाश की चाल ये होती है, लेकिन जब हम हम देखते हैं कि हमारा पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों ओर जो है वह वायु का एक कवर चढ़ा हुआ है, जिसको कि हम लोग कहते हैं वायुमंडल, वायुमंडल कहते हैं। और वायुमंडल जो है वह गैसों के मिश्रण से बना हुआ है, गैसों के मिश्रण से, मिक्सचर से बना हुआ है। और गैसों के मिश्रण होने के कारण यहां पर अलग-अलग लेयर में प्रकाश का जो घनत्व है, है डेंसिटी है, वह अलग-अलग होती है। तो अगर हम बात करें कि निर्वात में प्रकाश की चाल 2.99 point nine nine into ten power eight metre per second होता है, तो यहां पर अगर हम बात करें जब निर्वात जहां से वायुमंडल खत्म होता है उसके बाहर में निर्वात होता है और वैक्यूम की स्थिति होती है और यहां पर हवा की स्थिति होती है, तो क्या होता है कि जब निर्वात से हवा, जो प्रकाश किरणें हैं जब निर्वात से हवा में प्रवेश करती है या फिर हम कह सकते हैं जो हमारे वायुमंडल है उसमें प्रवेश करती है, तो प्रकाश की चाल क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है, कम हो जाती है। वह कितना कम होती है, तो जो निर्वात में प्रकाश की चाल है two point nine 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 into ten power eight metre per second, उसका लगभग one point zero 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 three times जो है क्या होता है, स्पीड उसकी कम हो जाती है। इसी टर्म को हमने यहां पर मेंशन कर रखा है कि हवा में प्रकाश की चाल जो है, हवा में प्रकाश की चाल निर्वात में प्रकाश की चाल की तुलना में one point zero zero three, one point zero zero three गुना क्या होता है, धीमा हो जाता है, कम हो जाता है। अगर हम कैलकुलेट करके देखें जो एक्चुअल स्पीड है two nine nine seven nine two four five eight, इसमें प्रकाश की चाल जो है इतने गुना कम हो जाती है तो नवासी हजार नौ सौ ग्यारह मीटर पर सेकेंड कम हो जाती है। अगर हम देखेंगे तो ये नंबर हमें बड़ा दिख रहा है, नवासी हजार नौ सौ ग्यारह मीटर पर सेकेंड की रफ्तार कम हो गई, लेकिन अगर हम प्रकाश की चाल देखेंगे तो प्रकाश की चाल जो है वह 29 करोड़ है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो प्रकाश की चाल होती है वह कम तो हुई, एक हमें नंबर बड़ा सा तो दिखा, लेकिन अगर हम यहां पर बात करें तो इसको आपको याद रखने वाली चीज है कि वह दस हजार गुना जो है दस हजार गुणवे के बराबर है, मतलब दस हजार टाइम्स जब कर देंगे तो लगभग उस उतने के बराबर कम हुआ है, तो कोई फर्क जो है नहीं पड़ता है। इसलिए हमें हमें हवा में प्रकाश की चाल जो है लगभग निर्वात में प्रकाश की चाल के आसपास हम लोग मान के चलते हैं। अगर हम बात करें सूर्य जो है, सूर्य का जो सतह होता है, क्योंकि सूर्य में क्या होता है, नाभिकीय संलयन होता है, मतलब हाइड्रोजन जो है उसका नाभिकीय संलयन होता है और हाइड्रोजन टूटकर हीलियम में बदल जाता है, और हीलियम में बदलने के कारण क्या होता है, उसमें एक बहुत ही बड़ी ऊर्जा की मात्रा उत्पन्न होती है, जिससे प्रकाश ऊर्जा उत्पन्न होती है। प्रकाश ऊर्जा जो है वह सूर्य के केंद्र में नाभिकीय संलयन होता है। नाभिकीय संलयन केंद्र में होने के बाद जो सतह पर पहुंचने में टाइम लगता है वो लाखों वर्ष लग सकता है। लेकिन अगर हम बात करें सूर्य के सतह से, अगर हम बात करें कि अगर सूर्य है, इसकी सतह से प्रकाश किरण पृथ्वी पर कितने मिनट में पहुंचती है, तो वह है आठ मिनट बीस सेकंड में पहुंचती है। याद रखिएगा, सूर्य से पृथ्वी तक लाइट को पहुंचने में लगा समय जो है वह आठ मिनट बीस सेकंड होता है, मतलब 500 सेकंड, मतलब 500 सेकंड का समय लगता है। ठीक है, अगर हम बात करें कि हमारे हमारा जो पृथ्वी है, पृथ्वी के चारों ओर क्या है, चंद्रमा है, और यहां पर यह सूर्य है। जब सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर पड़ता है, जब सूर्य का प्रकाश, ध्यान रखेंगे कि जब सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर पड़ता है तो चंद्रमा क्या करती है, इस प्रकाश को परावर्तित करके हमारे पृथ्वी तक भेजती है और पृथ्वी पर हमारे रेटिना पर पड़ता है, जिससे हमें चंद्रमा दिखता है। तो याद रखिएगा कि सूर्य के पास अपना प्रकाश है, इसीलिए हमने यहां पर लिखा सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश आती है, लेकिन चंद्रमा से क्या होता है, सूर्य का प्रकाश परावर्तित होकर पृथ्वी तक पहुंचती है। इसीलिए हमने कहा चंद्रमा से परावर्तित होकर पृथ्वी पर जो प्रकाश किरण है वह एक दशमलव दो आठ सेकंड में पहुंच जाती है। अगर हम बात करें प्रकाश का, प्रकाश तरंग जो है, प्रकाश का तरंग, प्रकाश याद रखिएगा प्रकाश दोहरी प्रकृति का होता है, अगले अध्याय में हम लोग इस बारे में जिक्र करेंगे। तो बात करते हैं प्रकाश तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती है, इसका तरंगदैर्ध्य बदल जाता है और तरंगदैर्ध्य बदलने के कारण क्या होता है, इसकी चाल में परिवर्तन हो जाता है। ठीक है, क्या होता है, इसकी चाल में परिवर्तन हो जाता है। जैसे जैसे तरंगदैर्ध्य बदलता है इसके प्रकाश में परिवर्तन आ जाता है। याद रखना है कि प्रकाश तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती है तो प्रकाश की तरंगदैर्ध्य बदल जाती है, जिससे प्रकाश की चाल में बदलाव होता है, जिससे प्रकाश की चाल में क्या होता है, बदलाव होता है। यहां पर आपने देखा निर्वात से जब क्या हुआ, जब हवा में आया तो हवा में आने के बाद प्रकाश की चाल 1.0003 टाइम्स कम हो गया, और यहां पर देखते हैं जब पानी में चला गया तो यह और ज्यादा कम हो गया, 2.25 point two five into ten eight metre per second हो गया। मतलब जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ती जा रही है इसकी गति क्या हो रही है, कम होते जा रही है। मतलब तरंगदैर्ध्य क्या होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। ठीक है, तरंगदैर्ध्य क्या हो रहा है, यह भी बदलता जा रहा है। अगर हम बात करें यहां पर प्रकाश की जो आवृत्ति, जो फ्रीक्वेंसी होती है, वह प्रकाश किस स्रोत से आ रहा है, किस मीडियम से आ रहा है, उस पर निर्भर करता है। और अगर हम बात करें कि माध्यम बदलने पर वह ऐसी ही रहती है, आवृत्ति उसकी कभी नहीं बदलती है। याद रखना है कि प्रकाश की जो आवृत्ति होती है, प्रकाश तरंग की जो आवृत्ति होती है, वह प्रकाश किस स्रोत से आ रहा है उस पर निर्भर करता है, और माध्यम बदलने से प्रकाश की आवृत्ति में कोई फर्क या कोई अंतर नहीं आता है। इसलिए कहता है कि प्रकाश की चाल भी वही बनी रहेगी। मेरे ख्याल से जो इंपॉर्टेंट इसके कुछ पद हैं वह आपके समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग जरूर से जरूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो में ज्यादा से ज्यादा हो सके आप लोग कमेंट करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.